नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News, मैं हूं आपके साथ रौनक। मध्य प्रदेश में ओल्ड पेंशन स्कीम का मुद्दा गर्मा चुका है। कांग्रेस ने अपनी सरकार आने पर इसे लागू करने का वादा कर्मचारियों से कर दिया है। वहीं सदन में भी कांग्रेस ने सत्ता पक्ष पर सवाल दागे हैं। तो अधिक जानकारी के साथ हमारे सहयोगी सुनील हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सुनील, इसके बाद क्या-क्या हुआ विधानसभा में?
जी, मध्य प्रदेश में ओल्ड पेंशन स्कीम का मुद्दा काफ़ी गर्मा चुका है।
जी।
विपक्ष इस पर मुखर नजर आ रहा है और विधानसभा का भी बजट सत्र चल रहा है। इसी बीच बात करें आज वर्तमान की, तो वर्तमान में जब अनुपूरक जो अनुपूरक बजट था वो विधानसभा में जब पेश किया गया तब विपक्ष की तरफ से सवाल दागा गया कि ओल्ड पेंशन स्कीम के लिए इसमें क्या कुछ है। लेकिन इसको लेकर जब वित्त मंत्री का बयान सामने आया कि अभी फिलहाल इस पर कोई बात आगे नहीं बढ़ी है, तो बात करें विपक्ष की तो विपक्ष लगातार इस पर मुखर है और वो आरोप लगा रहा है कि सत्ता पक्ष नहीं चाहता कि ओल्ड पेंशन स्कीम लागू हो।
जी। जी।
हालांकि इस पर बात करें विपक्ष की तो विपक्ष लगातार कहता आ रहा है कि यदि उनकी सरकार आती है तो आगामी समय में जो वो ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करेगी।
जी।
बात करें सत्ता पर की पक्ष की तो सत्ता पक्ष की तरफ से मंत्री तुलसी सिलावट का बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि सदन में फिलहाल इसकी इस तरह की बात करने का कोई औचित्य नहीं है। तो आगामी समय में हम देख सकते हैं जिस तरह से ओल्ड पेंशन स्कीम का जो मुद्दा है वो काफ़ी कुछ गर्मा गर्मा सकता है और विधानसभा चुनाव में इस पर काफ़ी कुछ असर देखने को मिल सकता है। जी
मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2023 को लेकर ओल्ड स्कीम पेंशन इतनी महत्वपूर्ण क्यों है? क्या असर देखने को मिलेगा आने वाले चुनाव में इसका?
जी, मध्य प्रदेश में लाखों की संख्या में सरकारी कर्मचारी हैं, वह काफ़ी दिन से मांग कर रहे हैं जो ओल्ड पेंशन स्कीम है वही उनके लिए मुफीद है।
जी।
तो बात करें आगामी विधानसभा चुनाव की तो काफ़ी कुछ इसमें असर पड़ सकता है। तो बात करें आंकड़ों की तो हम देख सकते हैं जहाँ जहाँ कांग्रेस की सरकार है या कांग्रेस की गठबंधन सरकार है, जिस तरह से छत्तीसगढ़ में है, राजस्थान में, हिमाचल प्रदेश में, झारखंड में, और इसी तरह से बात करेंगे आम आदमी पार्टी की पंजाब की सरकार, वहाँ पर ओल्ड पेंशन स्कीम लागू कर दी गई है। तो हम देख सकते हैं कि इसका वहाँ के कर्मचारियों में काफ़ी कुछ खुशी का माहौल देखने को मिल रहा है।
जी।
तो इसी तरह से आगामी समय में अगर ओल्ड पेंशन स्कीम का मुद्दा मध्य प्रदेश में आता है और कांग्रेस इसको उठाती है तो वो कर्मचारियों के काफ़ी कुछ वोट की तरफ आगे बढ़ सकती है। जी
जी। आ, देखा जाए तो अन्य कर्मचारी भी लामबंद हैं, तो क्या आने वाले विधानसभा चुनाव में ये मुद्दा गरमाएगा सुनील?
जी बिल्कुल, हम देख सकते हैं जिस तरह से जो नियमित कर्मचारी वो ओल्ड पेंशन स्कीम की मांग कर रहे हैं, इसी तरह से आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं, इसी तरह से संविदा कर्मचारी है और जितने भी अस्थायी कर्मचारी हैं वो लगातार मांग कर रहे हैं कि उन्हें स्थायी किया जाए, नियमित किया जाए या अन्य तरह से उनको विनियमितीकरण किया जाए।
जी। जी।
तो इसी तरह से हम देख सकते हैं कि लगातार भोपाल में अलग अलग जो स्थान है आंदोलन करने के लिए वहाँ पर कर्मचारी जुट रहे हैं और कर्मचारी जिस तरह से हम देख सकते हैं कि आगामी समय में यही कर्मचारी महत्वपूर्ण होंगे और यही कर्मचारी चुनाव को भी हैंडल करते हैं। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि आगामी समय में कर्मचारी काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाएगा और इसको लेकर सत्ता पक्ष भी कुछ फैसले ले सकती है। जी।
जी धन्यवाद सुनील, तमाम जानकारियों के लिए आप बने रहिए MP News के साथ।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।